हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका विषय गणित लेके आए जो कक्षा सातवीं के लिए और किस वर्ष के लिए, वर्ष 2023-24। और इस पुस्तक को मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा बनाया गया है। और आज हम आपको एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका का अध्याय एक बताएंगे। कौन सा अध्याय बताएंगे? अध्याय एक। अध्याय एक में क्या है? पूर्णांक। पूर्णांक से संबंधित प्रश्नों को हम हल करेंगे। चलिए देखते हैं अध्याय एक पूर्णांक। पूर्णांक क्या है बच्चों? आप जानते हैं कि पूर्व संख्याओं में जब ऋणात्मक संख्याओं को भी सम्मिलित कर दिया जाए तब हमें जो संख्या प्राप्त होती है उसे पूर्णांक कहा जाता है। पूर्ण संख्या, हमारी पूर्ण संख्या कौन कौन सी होती हैं? जैसे शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, इस प्रकार। यदि इसमें हम ऋणात्मक संख्या जैसे क्या सम्मिलित कर लिए, ऋण एक, ऋण दो, ऋण तीन, इस प्रकार ऋण चार, तो जब हम पूर्ण संख्या में ऋणात्मक संख्याओं को सम्मिलित कर लेते हैं तो वो क्या कहलाता है? पूर्णांक कहलाता है। अब देखिए यहाँ पे आपको ये एक से लेके अनंत तक ये संख्या कौन सी संख्या कहलाती है? प्राकृत संख्या। एक से लेकर अनंत तक कौन सी संख्या कहलाती है? प्राकृत। यदि इसमें हम शून्य को सम्मिलित कर देते हैं तो ये कौन संख्या बन गई? पूर्ण प्राकृत संख्या। और इसमें हम ऋणात्मक संख्या सम्मिलित कर लेते हैं तो कौन संख्या बन जाएंगी? पूर्णांक। तो इस प्रकार पूर्णांक क्या होते हैं आपको बताएं। अब नेक्स्ट चलिए आगे देखते हैं पूर्णांकों के योग और व्यवकलन के अंतर्गत गुण। जो पूर्णांकों का योग यानी जोड़ना, व्यवकलन मीन्स घटाना, के अंतर्गत गुण क्या है देखते हैं। नंबर एक, योग के अंतर्गत संवृत गुण। बच्चों, जब दो या दो से अधिक पूर्णांकों को जोड़ा जाता है तो हमें एक पूर्णांक ही प्राप्त होता है। बच्चों यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, दो या दो से अधिक पूर्णांकों को जोड़ा जाता है तो हमें क्या प्राप्त होता है? एक पूर्णांक प्राप्त होता है। जैसे ऋण तीन धन ऋण दो, जब ऋण तीन में ऋण दो जोड़े तो क्या प्राप्त हुआ? ऋण पाँच, और ऋण पाँच प्राप्त हुआ हमें, तो प्राप्त संख्या ऋण पाँच एक पूर्णांक है। तो ये क्या होगा? योग का सम समदर्त व समव्रत गुण। इसके बाद सेकंड नंबर है व्यवकलन अंतर्गत संवृत गुण। तो इसमें क्या कह रहा है, जब एक पूर्णांक को दूसरे पूर्णांक में से घटाते हैं तो हमें एक ही एक पूर्णांक ही प्राप्त होता है। चाहे आप एक पूर्णांक में दूसरे पूर्णांक को जोड़िए या घटाइए, आपको क्या प्राप्त होगा? एक पूर्णांक प्राप्त होगा। जैसे ऋण दो में से ऋण पाँच को घटाए तो क्या प्राप्त हुआ हमें? धन तीन प्राप्त हुआ, और धन तीन क्या है? तीन भी एक पूर्णांक है। जैसे ऋण दो में से ऋण दो को घटाए तो क्या प्राप्त हुआ हमें? जीरो प्राप्त हुआ, तो ये जीरो भी एक पूर्णांक है। तो पूर्णांक संख्या है आपको बता दी, शून्य एक दो तीन चार, ऋण एक दो, ऋण एक, ऋण दो, ऋण तीन चार, ये सभी क्या है? पूर्णांक संख्या है। आगे पूर्णांकों का योग के अंतर्गत क्रम विनिमय नियम। क्रम विनिमय नियम में ये बताया है ए धन बी बराबर बी धन ए। किसी संख्या को आप ए धन बी लिखें या बी धन ए लिखें, ये किसके अंतर्गत आएगा? पूर्णांकों का योग अंतर्गत क्रम विनिमय गुण।
ये दिया हुआ है। इसी प्रकार साहचर्य गुण, साहचर्य गुण में क्या है, आप ए धन बी, एक कोष्टक में बी धन सी बराबर ए धन बी धन सी, ये उसका, इसको इस प्रकार से कर सकते हैं हम, जो यहाँ क्वेश्चन हल करके दिया है आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट आगे दिया है योज्य तत्समक। योज्य तत्समक क्या है बच्चों, जब हम किसी पूर्णांक में शून्य को जोड़ते हैं, बच्चों जब हम किसी पूर्णांक में शून्य को जोड़ते हैं तो हमें वही पूर्णांक प्राप्त होता है। जैसे ऋण चार में शून्य को जोड़े तो क्या प्राप्त हुआ, ऋण चार। अतः शून्य पूर्णांकों के लिए योज्य तत्समक है। पूर्णांकों का योज्य तत्समक क्या होता है, शून्य होता है। फिर पूर्णांकों का गुणन के बारे में बताया है बच्चों, जब दो या दो से अधिक पूर्णांकों का गुणा किया जाता है तो उसका हल भी हमें पूर्णांक ही प्राप्त होता है। जैसे दो गुणित तीन बराबर छः या ऋण दो गुणित ऋण छः ऋण तीन बराबर क्या आ गया छः। तो पूर्णांकों के चिन्हों के साथ ऋणात्मक एवं धनात्मक पूर्णांक निम्न प्रकार समझा जा सकता है। आपको ये विशेष रूप से समझना है इसको। देखिए, पूर्णांकों को चिन्हों के साथ ऋणात्मक एवं धनात्मक पूर्णांक निम्न प्रकार निम्न प्रकार से समझा जा सकता है। जैसे हम धन का धन में गुणा करेंगे, जब हम धन का धन में गुणा करेंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा, धन गुणित धन, तो क्या प्राप्त होगा, धन प्राप्त होगा। इसी प्रकार आप ऋण का ऋण में गुणा कीजिए तो क्या प्राप्त होगा, इसमें भी धन प्राप्त होगा। देखिए यहाँ पर समान चिन्हों का जब गुणा होता है तो क्या प्राप्त होता है, धन। इसके बाद हम धन का गुणा किसमें किए, ऋण में किए, तो क्या प्राप्त हुआ, ऋण प्राप्त हुआ। और ऋण का गुणा किसमें किए हमने, धन में किए, तो हमें क्या प्राप्त हुआ, ऋण प्राप्त हुआ। तो यहाँ पे आपको दो चीज़ें याद रखना है, यदि जब समान चिन्हों का गुणा होता है तो हमें धन चिन्ह प्राप्त होता है, और असमान चिन्हों का जब हम गुणा करते हैं तो हमें कौन सा चिन्ह प्राप्त होता है, ऋण चिन्ह प्राप्त होता है। तो ये पूर्णांकों के चिन्हों के साथ धनात्मक और ऋणात्मक संख्याओं का गुणा कैसे करना है, चिन्हों का कैसे गुणा करना है, ये आपको बताए। अब पूर्णांकों का विभाजन, विभाजन मीन्स भाग। जब धन का भाग धन में देंगे तो क्या आएगा, धन, ऋण का भाग ऋण में देंगे तो धन। यानी समान चिन्हों का भी हम जब भाग करेंगे तो हमें कौन सा चिन्ह प्राप्त होगा, धन का चिन्ह प्राप्त होगा। और असमान चिन्ह का जब भाग होगा, विभाजन होगा, तो हमें क्या प्राप्त होगा, ऋण। जैसे धन का भाग धन में दिए तो धन, ऋण का भाग ऋण में दिए तो ऋण, ओ सॉरी, ऋण का भाग ऋण में दिए तो धन, धन का भाग ऋण में दिए तो ऋण, ऋण का भाग ऋण में धन का भाग दिए तो ऋण। इस प्रकार से आपका विभाजन और गुणा में समान चिन्हों वाली संख्या को गुणा या भाग करोगे तो आपको धन चिन्ह प्राप्त होगा, और असमान चिन्हों का, का भी आप गुणा भाग करेंगे तो आपको ऋण चिन्ह प्राप्त होगा। नेक्स्ट आगे चलिए देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। ये आपको उदाहरण दिए हुए हैं, घटाने से संबंधित कुछ प्रश्न दिए हैं। जैसे ऋण तीन में से धन तीन को घटाइए, तो ये लिख दिया हमने कोष्टक में ऋण तीन ऋण धन तीन। अब ऋण तीन जैसा का वैसा यहाँ पे आ गया धन, और ये धन तीन का योज्य प्रतिलोम, जब योज्य प्रतिलोम में करते हैं तो ये ऋण चिन्ह काय में आ जाता है, धन में आ जाता है। ये ऋण तीन जैसा का वैसा धन, धन तीन का योज्य प्रतिलोम क्या होगा, ऋण तीन, और तीन ऋण तीन में ऋण तीन को जोड़ेंगे तो कितना होगा, छः, और चिन्ह कौन सा आ जाएगा, ऋण छः। समान चिन्हों को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, समान चिन्ह जो चिन्ह दिया हुआ है वही चिन्ह आएगा, ऋण आएगा। जैसे ऋण तीन में ऋण तीन जोड़े तो क्या आ गया, ऋण छः। तो यहाँ क्या दिया, एक पूर्णांक में से अन्य पूर्णांक को घटाने के लिए घटाए जाने वाले पूर्णांकों के योज्य प्रतिलोम को दूसरे पूर्णांक में जोड़ दिया जाता है। इसी प्रकार उदाहरण नंबर दो दिया है। अब हम प्रयास से संबंधित प्रश्नों को देखते हैं।
देखिए इसका प्रश्न नंबर एक घटाइए, क्या दिया है, ऋण पंद्रह में से ऋण अठारह को क्या करना है, घटाना है। तो हम ऋण पंद्रह लिख दिए और ये ऋण अठारह का योज प्रतिलोम जब कर रहे हैं हम तो ये ऋण चिन्ह कायम बदल जाएगा, धन में बदल गया, ये धन लगा दिए ऋण के स्थान पे, फिर ऋण पंद्रह लिखे, फिर ये धन का चिन्ह, और ऋण अठारह का योज प्रतिलोम कितना होगा, धन अठारह, और ऋण पंद्रह और धन अठारह असमान चिन्ह है तो ये संख्याएं क्या हो जाएंगी, घट जाएंगी। अठारह में से पंद्रह घटाएंगे कितना आएगा, तीन आएगा। लेकिन तीन के सामने कौन सा चिन्ह आएगा, धन का चिन्ह। धन का चिन्ह क्यों आया, क्योंकि यहाँ बड़ी संख्या के सामने धन का चिन्ह है, तो जब घटाते हैं तो बड़ी संख्या के साथ जो चिन्ह रहता है वही चिन्ह आता है। इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर एक कंप्लीट हुआ। इसके बाद प्रश्न नंबर दो देखते हैं। इसका प्रश्न नंबर दो क्या कह रहा है, पैंतीस में से ऋण बीस को घटाना है। पैंतीस ऋण कोष्ठक में ऋण बीस बराबर पैंतीस लिख दिए। अब ऋण बीस का योज प्रतिलोम, तो ये आपका ये ऋण चिन्ह कायम बदल जाएगा धन में, तो ये पैंतीस लिखे और ऋण बीस का योज प्रतिलोम क्या हो गया, धन बीस। अब पैंतीस में बीस को जोड़े कितना आ गया, पचपन। इस प्रकार इसका उत्तर कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट इस तीसरा प्रश्न देखिए, ऋण पच्चीस में से किसको घटाना है, धन तेरह को घटाना है। तो ऋण पच्चीस जैसा का वैसा लिखे और तेरह का धन तेरह का योज प्रतिलोम, तो जब योज प्रतिलोम यहाँ कर रहे हैं तो ये ऋण चिन्ह कायम बदल जाएगा धन में, तो तेरह का योज प्रतिलोम क्या होता है, ऋण तेरह। तो ये ऋण पच्चीस और ऋण तेरह जब जुड़ेगा तो कितना आ जाएगा, ऋण अड़तीस। इस प्रकार जो आपका प्रयास के प्रश्न दिए थे वो कंप्लीट हुए। अब देखते हैं हम क्या दिया है। अब हम अपनी गणित की पाठ्य पुस्तक के अध्याय एक पूर्णांक पर कार्य करेंगे, साथ ही कुछ और प्रश्नों के अभ्यास करेंगे। प्रश्नों को पढ़कर दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर चुनकर लिखिए एवं सामने दिए गए घेरे को भरिए। यहाँ प्रश्न नंबर एक दिया है, सबसे छोटा पूर्णांक है। अब पूर्णांक सबसे छोटा पूर्णांक क्या है, तो यहाँ पे आपको क्या क्या दिया हुआ है, देखिए हम शून्य से चलते हैं, शून्य के बाद एक, फिर यहाँ पे दिया ऋण एक और ऋण दो। तो शून्य के बाईं ओर की संख्या कैसी है, ऋणात्मक, और दाईं ओर की संख्या धनात्मक है। तो शून्य के दाईं ओर का मान क्या होता है, बढ़ता है, और शून्य के बाईं ओर का मान क्या होता है, घटता है। तो यहाँ पे एक बढ़ा है शून्य से, शून्य बढ़ा है ऋण एक से, और ऋण एक बढ़ा है ऋण दो से। तो सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटा पूर्णांक क्या हो जाएगा आपका, ऋण दो। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका ऋण दो, डी नंबर का ऑप्शन सही है। और यहाँ पे डी नंबर के ऑप्शन पे क्या कर देंगे आप, क्या कहा है, सामने दिए गए घेरे को भरिए, और इस घेरे को आप काले या नीले पेन से भर देंगे। आपका प्रश्न नंबर एक कंप्लीट हुआ। इसके बाद प्रश्न नंबर दो, पूर्णांकों के लिए योज्य तत्समक है। यहाँ चार ऑप्शन दिए हैं, ए नंबर एक, बी नंबर ऋण एक, सी नंबर शून्य और डी नंबर दो। तो अभी बताए थे पूर्णांकों के लिए योज्य तत्समक क्या होता है, शून्य होता है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर शून्य। फिर ए भागित ऋण एक, ए में किसका भाग देना है आपको, ऋण एक का। तो आप क्या करेंगे, जब हम धन में, ये ऋण में है, जब ऋण का भाग धन में देंगे तो क्या आएगा, ऋण, और एक का भाग ए में देंगे तो क्या आएगा, ए। तो ये आपका ऋण ए आ जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, पूर्णांकों के लिए गुणात्मक तत्समक है। तो पूर्णांक के गुणा गुणात्मक तत्समक कितना होता है, एक होता है, तो इसका ए नंबर का ऑप्शन सही होगा और यहाँ पे आप ए नंबर का ऑप्शन एक लिख देंगे और ए नंबर के घेरे को यहाँ पे आप नीला या काला कर देंगे। इसी प्रकार तीसरे प्रश्न में भी जो आपका सी नंबर का ऑप्शन है उसको नीला काला करेंगे, प्रश्न नंबर दो में भी करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है प्रश्न नंबर पाँच, यदि सोमवार को श्रीनगर का तापमान ऋण तीन अंश सेल्सियस था और मंगलवार को, को तापमान तीन अंश सेल्सियस और कम हो गया, देखिए कितना था, ऋण तीन था और फिर कम हो गया, कितना कम हो गया, तीन अंश सेल्सियस कम हुआ, तो कितना कम हो गया, ऋण छः अंश। तो मंगलवार को श्रीनगर का तापमान कितना आ जाएगा, डी नंबर का ऑप्शन सही होगा, ऋण छः अंश सेल्सियस। इस प्रकार से आपके विकल्प कंप्लीट हुए। अब आता है प्रश्न नंबर छः, एक ऐसा पूर्णांक युग्म लिखिए जिसका योग ऋण तीन है। देखिए बच्चों, इसमें आपको एक ऐसा पूर्णांक युग्म लिखना है कि जिनका योग क्या होता है, ऋण तीन है। तो आप हल में बताएंगे, पूर्णांक युग्म ऋण एक एवं ऋण दो है जिस जिनका योग ऋण तीन है। जैसे ऋण एक धन ऋण दो, जब ऋण एक में ऋण दो को जोड़ेंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा, ऋण तीन। तो ये हमने पूर्णांक युग्म बता दिए, ऋण एक और ऋण दो। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, एक ऋणात्मक पूर्णांक और एक धनात्मक पूर्णांक लिखिए। आपको क्या करना है, एक ऋणात्मक पूर्णांक और एक धनात्मक पूर्णांक लिखना है जिसका अंतर ऋण चार है। देखिए उत्तर में एक ऋणात्मक पूर्णांक ऋण छः हो गया और धनात्मक पूर्णांक क्या हो गया, धन दो, जो इनका अंतर अंतर घटाना, तो ऋण छः में से धन दो को हम घटाएंगे तो कितना प्राप्त होगा, ऋण आठ। क्योंकि देखिए ऋण छः ऋण धन का ऋण, जब ऋण का धन में गुणा किया तो क्या आ गया ऋण, ऋण छः और ऋण दो कितना हो गया आपका ऋण आठ। ये आपका आंसर हुआ। इस प्रकार बच्चों आपका प्रश्न नंबर सात कंप्लीट होता है। नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर आठ, यदि किसी भी पूर्णांक को ऋण एक से गुणा किया जाए तो क्या प्राप्त होगा। तो आप उत्तर बता देंगे, यदि किसी भी पूर्णांक को ऋण एक से गुणा किया जाए तो हमें पूर्णांक का योज्य प्रतिलोम प्राप्त हो, होता है। यदि किसी पूर्णांक को ऋण एक से गुणा किया जाए तो हमें क्या प्राप्त होगा, उसका योज्य प्रतिलोम प्राप्त होता है। जैसे तीन गुणित ऋण एक बराबर ऋण तीन, धन तीन का योग, जैसे हमने एक पूर्णांक संख्या के लिए धन तीन लिए और हमें जब धन तीन का ऋण एक में गुणा किए तो हमें क्या प्राप्त हुआ, उसका योज्य प्रतिलोम ऋण तीन प्राप्त हुआ। तो इस प्रकार से आप प्रश्न नंबर आठ कंप्लीट होता है। नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर नौ, मान ज्ञात कीजिए किसका, ऋण बयालीस गुणित बारह। अब प्रश्न लिख दीजिए क्या है आपका, ऋण बयालीस गुणित बारह, फिर ऋण को अलग कर दीजिए और बयालीस और बारह का एक साथ गुणा कर दीजिए। बयालीस का बारह में गुणा करेंगे तो पाँच सौ सात चार आएगा, बारह दूनी चौबीस की चार हासिल की दो, बारह चौके अड़तालीस और अड़तालीस में दो जोड़े कितना हो गया पचास, और ऋण चिन्ह तो ऋण पाँच सौ चार, ये आपका क्या आ गया आंसर आ गया। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर दस, ज्ञात कीजिए ऋण एक सौ पच्चीस भागित ऋण पच्चीस। आपको ऋण एक सौ पच्चीस में किसका भाग देना है, पच्चीस का। तो ये हमने प्रश्न लिख दिए, ऋण एक सौ पच्चीस भागित ऋण पच्चीस बराबर, इसको बटे में लिख दिए, ऋण 125 भागित ऋण 25, ऋण से ऋण क्रॉस हुआ तो क्या हो गया धन, और 25 का भाग 125 दिए 25 पंचे 125। यदि आपको डायरेक्ट भाग देते नहीं आता तो आप इस प्रकार से भाग दे देंगे। ये आपने 125 लिख दिए। अब 125 में किसका भाग देना है आपको, 25 का, पाँचम 25। अब ऊपर वाली संख्या काटो, पाँच दूनी दस, बच गया दो, उतारे पाँच, पाँचम पच्चीस, पाँच एकम पाँच, पाँचम पच्चीस, कितना आ गया ये पाँच आ गया। तो ऋण 125 में ऋण 25 का भाग दी तो हमें क्या प्राप्त हुआ, पाँच। इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर दस कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर ग्यारह। प्रश्न नंबर ग्यारह क्या कह रहा है, दोपहर बारह बजे तापमान शून्य अंश से दस अंश सेल्सियस ऊपर था। यदि यह आधी रात तक दो अंश सेल्सियस प्रति घंटे की दर से कम होता है तो किस समय तापमान शून्य से आठ अंश सेल्सियस नीचे होगा? आधी रात को तापमान क्या होगा? चलिए देखते हैं इस प्रश्न को क्या दिया है, हल में लिखेंगे। दोपहर बारह बजे का तापमान कितना है? दोपहर बारह बजे का तापमान दस अंश सेल्सियस है। तापमान कम होने की दर क्या है इसमें? दो अंश सेल्सियस प्रति घंटे की दर से क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो ये लिख दिए ऋण दो अंश। और बारह घंटे में तापमान परिवर्तन कितना हो जाएगा? तो बारह गुणित ऋण दो यानी ऋण चौबीस अंश सेल्सियस परिवर्तन होगा। अब आधी रात को तापमान कितना था? दस अंश सेल्सियस धन ऋण चौबीस अंश सेल्सियस। दस अंश सेल्सियस में ऋण चौबीस अंश सेल्सियस को जोड़े तो कितना प्राप्त हुआ? ऋण चौदह अंश सेल्सियस, क्योंकि ये धन ऋण का ऋण हो गया और चौबीस में से दस घटाएंगे तो क्या आएगा चौदह, और बड़ी संख्या के साथ ऋण का चिन्ह, तो इसलिए ऋण चौदह अंश सेल्सियस आ गया। तो ये आधी रात का तापमान हो गया। अब दस अंश सेल्सियस और ऋण आठ अंश सेल्सियस के मध्य तापमान में अंतर क्या होगा? तो इन दोनों के बीच में अंतर क्या हो जाएगा? दस अंश सेल्सियस ऋण, अंतर कह रहा है ऋण आठ अंश सेल्सियस, ऋण ऋण का धन, दस में आठ जोड़े तो अठारह अंश सेल्सियस। आधी रात का तापमान क्या हो जाएगा? अठारह में दो का भाग दे दीजिए तो आपको मालूम हो जाएगा नौ बजे। आधी रात का तापमान कितना हो जाएगा? नौ बजे रहेगा। ठीक है, इस प्रकार से आप इस प्रश्न को हल कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, मान ज्ञात कीजिए। प्रश्न नंबर बारह, ग्यारह भागित बड़े कोष्टक में ऋण दो, छोटे कोष्टक में धन एक, बड़ा कोष्टक बंद। सबसे पहले हम कोष्टकों को हल कर लेते हैं, छोटे कोष्टक को। तो ग्यारह जैसा का वैसा भागित ये ऋण दो धन एक जैसा का वैसा लिख दिए, ऋण दो धन एक। फिर ग्यारह भागित ऋण दो में धन एक जुड़ेगा या घटेगा? घट जाएगा, क्योंकि असमान चिन्ह असमान चिन्ह में घटता है। दो में से एक घटाया तो क्या आ गया एक, और बड़ी संख्या के साथ ऋण का चिन्ह इसलिए ऋण एक। और ऋण एक का जब हम ग्यारह भाग देंगे तो कितना आ जाएगा? ऋण ग्यारह, क्योंकि ऋण का भाग धन में दिए तो ऋण, और एक का भाग ग्यारह में दिए तो कितने बार गया? ग्यारह बार। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर बारह का हल कंप्लीट होता है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर तेरह। प्रश्न नंबर तेरह में क्या कहा है? वितरण गुण का उपयोग करते हुए मान ज्ञात, मान ज्ञात कीजिए। मान की यहाँ पे मान कीजिए कहा है तो यहाँ पे मान ज्ञात कीजिए। चलिए, सत्तर गुणित कोष्टक में ऋण उन्नीस धन ऋण एक गुणित कोष्टक में कोष्टक में क्या है, ऋण एक गुणित सत्तर। चल प्रश्न लिख दिया हमने जैसा का वैसा, सत्तर गुणित कोष्टक में ऋण उन्नीस धन कोष्टक में ऋण एक गुणित सत्तर। अब क्या करेंगे, यहाँ से हमने सत्तर को, ये धन के इस पाल भी है उस पर तो बाहर निकाल दी दोनों से। अब बड़े कोष्टक क्या बचा, ऋण उन्नीस, छोटे कोष्टक क्या आ गया, ऋण उन्नीस धन ऋण एक। अब सत्तर जैसा का वैसा। अब एक कोष्टक हल करेंगे, ऋण उन्नीस धन ऋण का ऋण एक, और ऋण उन्नीस और ऋण एक जुड़ेगा घटेगा, जुड़ेगा क्यों जुड़ेगा, क्योंकि यहाँ समान चिन्ह है, तो ऋण उन्नीस में ऋण एक जोड़े तो बीस आ गया, और समान चिन्ह है तो चिन्ह वही आएगा ऋण बीस। ऋण उन्नीस में ऋण एक को जोड़े तो कितना आ गया, ऋण बीस। और ऋण बीस का जब हम धन सत्तर से गुणा करेंगे, धन का ऋण में गुणा किए तो ऋण, और सात दूनी चौदह और दो शून्य जैसे वैसे, ऋण सत्तर का बीस में गुणा किए तो ऋण चौदह सौ। इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर तेरह का हल कंप्लीट होता है। नेक्स्ट प्रश्न आएगा आपका प्रश्न नंबर चौदह, ऋण पाँच गुणित, एक क्वेश्चन क्या दिया आपका, ऋण पाँच गुणित चार से शुरू करते हुए ऋण पाँच गुणित ऋण छः ज्ञात कीजिए। चलिए हम कहाँ शुरू करेंगे, ऋण पाँच गुणित चार से। ऋण पाँच का चार में गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, ऋण बीस। इसी प्रकार अब उससे चार के बाद तीन पे आएंगे, ऋण पाँच का तीन में गुणा किए तो पाँच तिया पंद्रह, ऋण पंद्रह, या इसको जोड़ेंगे घटाएंगे भी तो क्या प्राप्त होगा आपका, ऋण बीस में धन पाँच को जोड़े तो कितना प्राप्त हो गया, ऋण पंद्रह। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न देखिए क्या है, इसके बाद ऋण पाँच गुणित दो, जब ऋण पाँच का दो में गुणा किए तो ऋण दस, और इस ऋण पंद्रह में से पाँच को घटाए तो कितना आ गया, ऋण पंद्रह में धन पाँच को जोड़े तो ऋण दस। इसी प्रकार ऋण पाँच गुणित एक, इस प्रकार से आप इसको हल करते चलेंगे तो कहाँ तक आना पड़ेगा आपको, ऋण पाँच गुणित ऋण छः बराबर कितना हो गया, तीस, बराबर कितना आ गया आपका, तीस आ गया। अब देखिए यहाँ पे कहाँ तक आने को कहा था प्रश्न में, ऋण चार गुणित चार से शुरू करते हुए ऋण पाँच गुणित ऋण छः तक पहुँचना था आपको, ये पहुँच गए हम। इस प्रकार से आप इस प्रश्न को हल कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर पंद्रह। प्रश्न नंबर पंद्रह क्या कह रहा है, पंद्रह प्रश्नों वाले एक कक्षा टेस्ट में प्रत्येक सही उत्तर के लिए चार अंक दिए जाते हैं और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए ऋण दो अंक दिए जाते हैं। अब इसमें देखिए अ नंबर क्या कहा है, गुरप्रीत सभी प्रश्नों को हल करती है परंतु उसके उत्तरों में से केवल नौ सही हैं, उसने कुल कितने अंक प्राप्त किए। उसी प्रकार ब नंबर दिया है, उसके एक मित्र ने सभी प्रश्न हल किए जिसमें से केवल पाँच उत्तर सही हैं, उस मित्र के प्राप्त अंक कितने हैं। देखिए हल में पहले प्रश्न को हल करेंगे अ नंबर को, तो एक सही उत्तर के लिए कितने अंक दिए जाते हैं, ये चार अंक दिए जाते हैं। नौ सही उत्तरों के लिए कितने अंक हो जाएंगे, नौ सही उत्तरों के लिए नौ चौके छत्तीस। एक गलत उत्तर के लिए कितने अंक दिए जाते हैं, ऋण दो। तो इसी प्रकार छः गलत उत्तरों के लिए कितने, ऋण दो का छः में गुणा किए तो कितना आ गया, ऋण बारह। छः गलत उत्तरों के लिए कितने अंक दिए, ऋण बारह। गुरप्रीत द्वारा प्राप्त किए गए अंक, तो छत्तीस में ऋण बारह क्या करेंगे, जोड़ देंगे। छत्तीस में ऋण बारह को जोड़े तो कितना आ जाएगा, देखिए ये लिख दिए छत्तीस धन कोष्टक में ऋण बारह। अब छत्तीस धन ऋण का ऋण, छत्तीस में से बारह घटाए कितना आ गया, चौबीस। इस प्रकार गुरप्रीत द्वारा प्राप्त किए गए अंक कितने हो गए, चौबीस हो गए। चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ पे आपको ये समझ नहीं आया होगा कि ये छः कहाँ से आ गया, छः गलत उत्तरों के लिए। तो यहाँ प्रश्नों में देखो पंद्रह प्रश्नों वालों में से कक्षा टेस्ट में प्रत्येक सही उत्तर के लिए चार अंक हैं तो यहाँ कितने प्रश्न हैं? नौ प्रश्न सही हैं और टोटल प्रश्न कितने हैं? पंद्रह। तो पंद्रह में से नौ घटाएंगे तो कितना आ जाएगा? छः। छः उत्तर हमारे क्या है? गलत हैं। तो इस प्रकार से छः आ गया। इसके ब नंबर के प्रश्न को देखिए, एक सही उत्तर के लिए अंक हैं। ब नंबर के लिए भी यही हो गए, सही अंक कितने हो गए? चार। तो कितने कह रहा है? पाँच उत्तर सही हैं, तो पाँच सही उत्तरों के लिए अंक होंगे चार गुणित पाँच, चार पंचे बीस। फिर देखिए एक गलत उत्तर के लिए अंक है ऋण दो, तो कितने गलत हैं? अब यहाँ पे पाँच सही हैं, पंद्रह में से पाँच सही हैं, तो गलत कितने होंगे? दस। दस गलत उत्तरों के लिए अंक, तो ऋण दो गुणित दस, ऋण दो का दसवीं गुणा की तो ऋण बीस। अब गुरप्रीत के मित्र द्वारा प्राप्त किए गए अंक देखिए, उसने पाँच सही उत्तरों के लिए कितने अंक प्राप्त किया? बीस में क्या करेंगे हम, जो दस गलत उत्तरों के अंक प्राप्त किए उनको घटा जोड़ देंगे। तो बीस में ऋण बीस को जोड़े तो बीस धन ऋण बीस, बीस धन ऋण का ऋण बीस जैसा का वैसा बीस में से बीस घटाए शून्य। तो इस प्रकार से आपके जो और ब नंबर के प्रश्न दोनों को हल करके बताए। आपका यहाँ पे प्रश्न नंबर पंद्रह कंप्लीट होता है। इस प्रश्न के साथ ही आपका कक्षा सातवीं विषय गणित का अध्याय एक, अध्याय एक क्या था? पूर्णांक से संबंधित प्रश्नों को हमने आपको हल करके बताया। यदि ये प्रश्न आपको अच्छे लगे हों तो आप हमारे चैनल ideal dev classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।